नमस्कार। Gharelu Upchar में आपका स्वागत है। कहीं भी रहें, खुशहाल रहें, बुराइयों के तरफ ध्यान न दें, गलत लोगों से व्यवहार न करें। दुनिया मतलब की यार है और अपने स्वास्थ्य के ऊपर पूरा पूरा ध्यान दें। तो साथियों, इस वीडियो में गाठिया रोग का एक टोटका दिया जा रहा है जो कि बिल्कुल आसान है जी। आप सुनेंगे तो यही सोचेंगे कि इससे गाठिया रोग जाएगा, तो आप तजुब करेंगे जी, हैरान हो जाएंगे। तो अब गाठिया रोग क्या होता है, कहाँ होता है, सबसे पहले यह जानना जरूरी है। तो साथियों, गाठिया रोग पैरों के गांठों में सबसे ज़्यादा घुटनों पर होता है। मुड़ने में, चलने फिरने में दिक्कत करता है, उसके अंदर दर्द हो जाता है और दर्द के साथ सूजन भी हो जाता है। तो यह गाठिया रोग हर गांठ में होता है। ये जोड़ों की गांठ में, इसमें, यहाँ पर भी, मतलब गाठिया का मतलब गांठों गांठ दर्द। लेकिन विशेष करके पैरों के गांठ में यह रोग उत्पन्न होता है, फिर धीरे धीरे ऊपर के तरफ बढ़ता है। तो इसके लिए एक कदम बिल्कुल, तो आलू से सभी लोग परिचित हैं जी, आलू से सभी लोग परिचित हैं। यह आलू मशहूर है, सब्जियों के काम में आता है। तो यह जो है, देखिए एक आलू मैं आपको दिखा रहा हूँ। यह आलू है, इसकी सब्जी बनती है जी। अपने भारत में ये मशहूर है, बारहों मास मिलता है। तो आप छोटे छोटे पीस आलू लें, हम दिखाने के लिए थोड़ा बड़ा लाया हूँ, लेकिन आप छोटा छोटा दो तीन पीस ले लें और ले करके गाठिया के रोगी अपने जेब में कच्चा आलू रखें।
इस टोटका प्रयोग से धीरे धीरे गाठिया रोग में परिवर्तन आपको मिलेगा और धीरे धीरे गाठिया रोग समाप्त हो जाएगा। तो यह बिल्कुल आश्चर्यजनक टोटका है जी। तो दो से तीन अपने जेब में रखें या साइड के जेब में रखें, दो ज़्यादा है दो रखें, एक इस, एक इधर पॉकेट में, एक इधर पॉकेट में, अगर नीचे नहीं पॉकेट है तो वो ऊपर वाली जेब में रखें, हमेशा रखें जी। और देखें कुछ ही दिन में आपके गाठिया रोग में परिवर्तन मिलेगा, आपको राहत मिलेगा, गाठिया रोग से छुटकारा मिल जाएगा। तो ये कदम ही बिल्कुल आसान और सहज यह टोटका है, आप इसे करें और गाठिया रोग में काफ़ी लाभ उठावें। इसी तरह हम आपको वीडियो देता रहूँगा और आप घर बैठे रोगों से छुटकारा पावें। इस वीडियो में इतना ही और हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।